गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, चलिए आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नमो टैबलेट योजना के बारे में। जी हाँ, यह केंद्र सरकार की स्कीम है जिसमें इंटर पास छात्रों को, टेन प्लस टू पास छात्रों को मुफ्त में टैबलेट इसमें देने की स्कीम है। और इसमें टैबलेट जो मिलेगा उनको उच्च गुणवत्ता का मिलेगा और इसमें छात्रों से मात्र एक हज़ार रुपया उसका रजिस्ट्रेशन शुल्क देना होगा उस टैबलेट के लिए, ताकि छात्रों को उसका मूल्य समझ में आए और वो उसका अच्छा उपयोग कर सकें। यह केंद्र सरकार की बहुत ही बेहतरीन स्कीम है। जैसा कि केंद्र सरकार हमेशा डिजिटलीकरण को बढ़ावा दे रही है, मेक इन इंडिया को बढ़ावा दे रही है, उसी के क्रम में यह छात्रों को जो टेन प्लस टू हैं उनको टैबलेट वितरण किया जाएगा, जिससे कि शिक्षा में और क्रांति लाया जा सके और बच्चे और बेहतर शिक्षा की तरफ आगे बढ़ सकें। इसका जो शुल्क होगा आपको अपने निकट विद्यालय में जहाँ पे आप टेन प्लस टू के बाद एडमिशन लेंगे वहाँ पे आपको इसके लिए आवेदन के लिए शुल्क जमा करना होगा और इसका बाकायदे आपको पर्ची भी मिलने वाला है। यह जो स्कीम है इसका नाम है नमो टैबलेट योजना और यह शुरू किया गया है विजय रूपाणी जी के द्वारा। गुजरात में यह शुरू किया गया है और जो लाभार्थी होंगे फ़िलहाल सिर्फ गुजरात के निवासी, गुजरात के विद्यार्थी ही इसका लाभार्थी होंगे गुजरात स्टेट के। और इनको जो इसका शुल्क देना होगा एक हज़ार रुपया देना होगा। और इसके ऑफिशियल website पे आप जाके इसके लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया को भी समझ सकते हैं। इसमें बहुत ही उच्च क्वालिटी का इसमें दिया जाने वाला है टैबलेट। तो इसके लिए जो योग्यता होगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, योग्यता दिया है। नमो e-tablet yojana का लाभ लेने के लिए आपको निम्नलिखित पात्रता होना चाहिए। पहली आवश्यकता यह है कि आपके घर की जो वार्षिक आय है वह सालाना आय जो है एक लाख रुपए से अधिक नहीं होना चाहिए, इसलिए आपको आय प्रमाण पत्र भी देना होगा। और आपको गुजरात राज्य का स्थायी निवासी यानी निवास प्रमाण पत्र भी होना चाहिए गुजरात राज्य का। और गरीबी रेखा से नीचे आपका जीवन यापन, इसके लिए आपको अपना राशन कार्ड भी देना होगा। और जो आवेदक है वह बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए और स्नातक में वह प्रवेश ले लिया हो स्नातक के प्रथम वर्ष में। इसमें जो डॉक्यूमेंट है यहाँ पे निवास प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, वोटर आईडी कार्ड, बारहवीं पास का सर्टिफिकेट भी लगेगा। और जिस भी संस्था में ग्रेजुएशन कोर्स या पॉलिटेक्निक कोर्स के लिए एडमिशन लिया हो उसका सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पे, उसका सर्टिफिकेट या रसीद जो है एडमिशन का वो आपको इसमें लगाना होगा। गरीबी रेखा से नीचे होने का प्रमाण पत्र देना है या फिर आपको अपना राशन कार्ड और जात प्रमाण पत्र भी इसमें लगाना होता है।
तो इस योजना के लिए मात्र एक हज़ार रुपये जमा करके आप उच्च क्वालिटी का आपको इसमें टैबलेट वितरण किया जा रहा है, ताकि बच्चे शिक्षा के क्षेत्र में एक नई क्रांति आए और बच्चे इसका सही से इस्तेमाल कर सकें। इसका जो ऑफिशियल website है, आप W W dot digital Gujarat dot G O V dot in पर जाके इसके बारे में और जानकारी ले सकते हैं और इसकी ऑनलाइन प्रक्रिया को समझ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी हो। तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इसी प्रकार की अच्छी जानकारी आपके लिए मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। तो बेल बटन को भी ज़रूर प्रेस कर लें। धन्यवाद।